Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. तो दोस्तों, July के लास्ट वीक का Current Affairs, इसके बारे में ये वीडियो है। 25 से 31 July तक के बीच का जो Current Affairs है, Weekly Current Affairs, उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। और चैनल पे आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो आप बाकी के तीन वीक के Current Affairs ज़रूर देखें, 1 से 7 July, 8 से 15 July और 16 से 24 July. उन तीनों वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, नीचे डिस्क्रिप्शन में, उन्हें आप ज़रूर देखें। जो भी टॉप कलेक्टेड क्वेश्चन है उसको एक्सप्लेनेशन के साथ बताया गया है। और जैसा कि आपको पता है, Current Affairs किसी भी एग्ज़ाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। आप किस एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं आप कमेंट में ज़रूर बताएं, उस एग्ज़ाम्स के लिए भी Current Affairs का सीरीज़ आपके लिए लाया जाएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को 25 से 31 July तक के बीच का Weekly Current Affairs. स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, which site inscribed as the forty third UNESCO world heritage site of India recently. तो किस साइट को भारत के 43वें यूनेस्को विश्व विरा-, विरासत धरोहर में शामिल किया गया है हाल ही में? तो ये इस वीक का न्यूज़ है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, चराइडो मोइडम। चराइडो मोइडम जो कि आसाम का है, इसे अभी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूड किया गया है, जो कि भारत का तैंतालीस, तैंतालीसवां है, यानी कि forty third UNESCO world heritage site है। और ये डिसीजन कब लिया गया? इस वीक जो हो रहा है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की मीटिंग हो रही है। यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी का जो मीटिंग हो रहा है, जो कि पहली बार भारत में हो रहा है, फर्स्ट टाइम इंडिया में हो रहा है, और इंडिया इसको इनाग्रेट कर रहा है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी, जो कि 24 से 31 July तक के बीच हुआ है। और ये हुआ कहाँ है? दिल्ली में, दिल्ली के भारत मंडपम में। भारत मंडपम वही जहाँ इंडिया ने India first time G twenty की मेज़बानी की, जी ट्वेंटी की अध्यक्षता की भारत ने। तो जिस भारत मंडपम में हुआ था उसी में हुआ यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी, और भारत इसको पहली बार इनॉग्रेट कर रहा है। ये छियालीसवां सेशन था, फोर्टी सिक्स सेशन में इसको नॉमिनेट किया और फाइनली इस पे मोहर लगाया गया कि ये भारत का तैंतालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर विरासत स्थल होगा, वर्ल्ड हेरिटेज साइट। और इसका नाम क्या है? चराइडो मोइडम, जो कि आसाम में है, आसाम के शिवसागर में है। और ये जो है ना, ये एक ब्यूरियल माउंड है, मतलब कि जो अहोम साम्राज्य था, अहोम डायनेस्टी के जो उस समय बड़े लोग होते थे उनको बरी किया जाता था, मतलब उनके मृत्यु के बाद वहाँ उनको बरी किया जाता था और उनसे ताल्लुकात जो स्थल है वो कल्चरल है, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्ट का ये पहला कल्चरल साइट है जिसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट मिला। और तीसरा, ओवरऑल तीसरा, जो कि काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस नेशनल पार्क के बाद ये तीसरा वर्ल्ड हेरिटेज साइट है नॉर्थ ईस्ट का जिसको शामिल किया गया है। और लास्ट ईयर जो दो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट वो थे शांति निकेतन फोर्टी सेकेंड और फोर्टी फर्स्ट था होयसाला टेम्पल। तो लास्ट ईयर अक्टूबर में इन दोनों को शामिल किया गया था। अगर हम बात करें सिटीज़ की, तो ग्वालियर और कोझिकोड, ग्वालियर और कोझिकोड दो ऐसे शहर हैं जिन्हें यूनेस्को ने कल्चर और म्यूज़िक और लिटरेचर सिटीज़ के लिए इंक्लूड किया है भारत की तरफ से। म्यूज़िकल और लिटरेचर सिटीज़ ग्वालियर और कोझिकोड को इंक्लूड किया है, ठीक है।
और यूनेस्को की अगर हम बात करें तो यूनेस्को के कौन है chairperson? Audrey Azoulay, Audrey Azoulay. और यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है? यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस में। स्थापना दिवस है 11 दिसंबर 1946, 1946 से 11 दिसंबर 1946 यूनेस्को का स्थापना दिवस, ठीक है। तो चराइडो मोइडम को आप इसका नाम याद रखिएगा, जो कि forty third UNESCO world heritage site में इंक्लूड किया गया है। नेक्स्ट है, as per FAO food and agriculture report which country topped in maximum forest area gains expansion from 2010 to 2020, यानी कि 2010-20 से कौन सा देश शीर्ष पर रहा जिसमें फॉरेस्ट एरिया वन क्षेत्र में बढ़ोतरी हुई है। और ये रिपोर्ट जारी किया गया एफएओ के द्वारा, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो इसका आंसर पहले बता दो, ऑप्शन बी होगा China. China overall top in gaining the maximum forest area in the last ten years. Last ten years नहीं, 2010 से लेके 2020 तक। इसका डिटेल्स देखते हैं। Food and agriculture organisation report, state of world forest report, एक रिपोर्ट है जिसका नाम है वर्ल्ड फॉरेस्ट रिपोर्ट, जिसमें भारत की रैंकिंग रही third. India rank third in forest area expansion, 2.66 lakh hectare. Bharat में जो वन क्षेत्र की बढ़ोतरी हुई है 2.66 लाख हेक्टेयर से बढ़ोतरी हुई है। चाइना नंबर वन पे रहा है, 19.37 लाख हेक्टेयर एक्सपेंशन हुआ है। थर्ड पे रहा है ऑस्ट्रेलिया, 4.46 लाख हेक्टेयर। चौथे नंबर पे साउथ अमेरिकन कंट्री चिली और पांचवें पे एशियाई देश वियतनाम। तो ये पांच शीर्ष देश हैं, आपको नाम याद रखने हैं। भारत की रैंकिंग थर्ड रही है, इसे इंडेक्स रैंकिंग में भी आप काउंट कर सकते हैं, इंडेक्स रैंकिंग टॉपिक में भी, ठीक है। और बात करें ओवरऑल तो ग्लोबल फॉरेस्ट कवर जो है वो अभी वर्तमान में 4.1 बिलियन हेक्टेयर है, जो कि दुनिया भर का 31% है, 31% ऑफ लैंड एरिया है 2020 में। इंडिया की अगर बात करें तो कौन सा राज्य सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर है, वो है एमपी मध्य प्रदेश। अगर ज्योग्राफिकल एरिया परसेंटेज की बात करें तो सबसे ज़्यादा है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश का जो फॉरेस्ट कवर एरिया है वो परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा है। दूसरे नंबर पे है मिजोरम, ठीक है। तो जो अरुणाचल प्रदेश का जो भी एरिया है तो उसमें 90% जो है वो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट से कवर है। अगर ओवरऑल हम बात करें तो सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट कवर मध्य प्रदेश में है, परसेंटेज वाइज सबसे ज़्यादा अरुणाचल प्रदेश में है। इस ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर रोम में है। एस्टैब्लिशमेंट 1945, डायरेक्टर जनरल कौन है? कुई डोंग्यू। कुई डोंग्यू इसके डायरेक्टर जनरल हैं। नेक्स्ट है income tax day is observed annually on, तो हर साल कब मनाया जाता है इनकम टैक्स डे? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी 24 July. 24 July को 1860 में ही इनकम टैक्स को लागू किया गया था। एक सौ पैंसठवां कमेंसमेंट ईयर है ऑफ द इनकम टैक्स.
नेक्स्ट है C dot signed agreement with which IIT for development of cell free six G access point. तो इसका आंसर होगा option D IIT Roorkee. IIT Roorkee और आईआईटी मंडी के साथ मिलकर सी डॉट जो कि है centre for development of telematics research development है, टेलीकॉम रिसर्च में काम करता है और ये जो है इसकी स्थापना हुई थी 1984। तो इसने आईआईटी मंडी और आईआईटी रुड़की के साथ मिलकर cell free six G access point पे काम करने के लिए एग्रीमेंट साइन किया है। नेक्स्ट है Indian Navy signed memorandum of understanding with which public sector for green hydrogen e mobility system. तो इसका आंसर होगा option B IOCL. Indian Oil Corporation Limited के साथ इंडियन नेवी ने एमओयू साइन किया है green hydrogen e mobility system के लिए। आईओसीएल जो कि एक महारत्न कंपनी है। दूसरे ऑप्शन की बात करें तो बीपीसीएल। बीपीसीएल रिसेंटली क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि इंडियन ओलंपिक कमेटी ने इंडियन ओलंपिक कमेटी ने इसको चार साल के लिए स्पॉन्सर्ड स्पॉन्सर करने के लिए, भारतीय ओलंपिक को स्पॉन्सर करने के लिए साइन किया है, बीपीसीएल के साथ गठजोड़ किया है इंडियन ओलंपिक कमेटी ने। तो इसलिए भी ये न्यूज़ में था। ये Weekly Current Affairs दूसरे वीक में बताया गया था ये वाला न्यूज़। नेक्स्ट है who has been honoured with a gold coin image inscription at Grevin Museum Paris recently. तो इसका आंसर होगा option C Shahrukh Khan, Bollywood actress. तो गोल्ड कॉइन इमेज में उनका नाम और उनका चेहरा आकृति किया जाएगा और ऐसा होने वाले वो दूसरे भारतीय हैं आफ्टर महात्मा गांधी। तो ये पेरिस का जो म्यूजियम है ग्रेविन म्यूजियम, इसने शाहरुख खान को ऑनर किया है with the gold coin image inscription of his name and his image on a gold coin by the Grevin Museum of Paris. और इसी ग्रेविन म्यूजियम में उनका वैक्स स्टेचू जारी किया था 2008 में। And he is the second Indian after Mahatma Gandhi to get honour on the gold coin image by the Grevin Museum Paris. और अभी वर्तमान में पेरिस में ही ओलंपिक हो रहा है, तैंतीसवां ओलंपिक। नेक्स्ट है what is the rank of India on Henley Passport Index report July 2024 quarter second. तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स जारी करते रहता है हर क्वार्टरली पे। तो अभी जो जुलाई में जारी किया गया है इसमें भारत की रैंकिंग क्या है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी एटी सेकेंड। 82 है भारत की रैंकिंग हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में। इसका डिटेल्स देखते हैं तो सिंगापुर शीर्ष पर रहा। Singapore top the visa free access to 195 nation. Singapore rank one पे है, कोई देश इसके साथ रैंकिंग शेयर नहीं कर रहा है। दूसरे पायदान पे, दूसरे रैंक पे है फ्रांस, जर्मनी, इटली और Spain, Japan. France, Germany, Italy, Spain, Japan, पांच देश है सेकंड रैंकिंग पे। भारत की रैंकिंग है एटी सेकेंड। इंडिया जो रैंक शेयर करता है सेनेगल और ताजिकिस्तान के साथ, तो वीज़ा एक्सेस टू 58 कंट्रीज़ होता है भारत के द्वारा। पाकिस्तान नेबर की बात करें तो 100 रैंक पे है, चाइना फिफ्टी नाइन्थ रैंक पे है। बॉटम थ्री कंट्रीज़ है अफगानिस्तान 103, सीरिया 102, इराक 101। हेनले एंड पार्टनर्स जो कि उन्नीस सौ संतानवे में स्टैब्लिश हुआ था, हेडक्वार्टर इसका लंदन में है। इसके सीईओ कौन है? जुरिंग स्टेफन है।
तो नंबर वन पे है सिंगापुर, नंबर सेकंड पे है, आपको याद रखना है पांच देश हैं, फ्रांस, जर्मनी, इटली, स्पेन और जापान। भारत किससे रैंक शेयर करता है? सेनेगल और तजिकिस्तान से। नेक्स्ट है Ministry of Port Shipping and Waterways approve India's first integrated agri export facility project at, तो इसका आंसर होगा option A Jawaharlal Nehru Port Trust Mumbai, JNPT Mumbai में अप्रूव किया है भारत का पहला इंटीग्रेटेड एग्री एक्सपोर्ट फैसिलिटी के लिए। Ministry of Port Shipping Waterway कौन है? सर्बानंद सोनोवाल हैं, ये मंत्री हैं Ministry of Port Shipping and Waterways. Next है recently Rashtrapati Bhavan Darbar Hall has been named change as, तो दरबार हॉल जो कि राष्ट्रपति भवन का है इसका नाम बदल के क्या किया गया है? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी गणतंत्र मंडप। गणतंत्र मंडप इसका नाम बदल के किया गया। और इसके साथ साथ अशोक हॉल, अशोक हॉल इसका नाम बदल के किया गया है अशोक मंडप, अशोक मंडप। और ये दोनों नाम बदला गया बाय प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट है Nicolas Maduro elected as president of which country for the third term, तो किस देश के प्रेसिडेंट बने हैं निकोलस मादुरो? तीसरे कार्यकाल उनका है। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी वेनेजुला। तो वेनेजुला के तीसरे बार प्रेसिडेंट बने हैं, मतलब अपना तीसरा कार्यकाल शुरू करेंगे निकोलस मादुरो, जो कि 2013 से वेनेजुला के प्रेसिडेंट है। वेनेजुला की राजधानी क्या है? कैराकास। करेंसी क्या है? बोलीवर। नेक्स्ट है Ministry of Health Family Welfare launched which portal for pregnant women and children, तो इसका आंसर होगा option A UWIN. UWIN portal launch किया है जो कि इम्यूनाइजेशन इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम है छः साल के बच्चों के लिए और प्रेग्नेंट वुमेन के लिए, और ये एक ऑनलाइन वैक्सीन मैनेजमेंट पोर्टल है UWIN. Ministry of Health and Family Welfare कौन है? जेपी नड्डा। नेक्स्ट है which city metro won the global water tech award for environment initiatives, तो इसका आंसर होगा option B Delhi Metro. Delhi Metro Rail Corporation won the global water tech awards for environmental initiatives for water conservation and water recycling, rain water harvesting. इसके लिए दिल्ली मेट्रो, दिल्ली मेट्रो के वर्तमान चेयरमैन कौन है? अनुराग जैन। अनुराग जैन दिल्ली मेट्रो के अभी वर्तमान चेयरमैन हैं। नेक्स्ट है which country team won women's T twenty Asia Cup cricket 2024? Asia Cup cricket T twenty किस देश की टीम ने जीता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी श्रीलंका। श्रीलंका ने फाइनल में भारत को हराया और ये जो पूरा टूर्नामेंट हो रहा था श्रीलंका में हो रहा था, नौवां संस्करण था ये, नाइन्थ एडिशन था ये, ठीक है। अगर हम बात करें प्लेयर ऑफ द मैच तो वो रही हर्षिता समर विक्रम, हर्षिता समर विक्रमा। और man of the series, player of the series कौन रही? चामारी अट्टापट्टू, जिन्होंने 304 रन बनाए और तीन विकेट लिए। Man of the series Chamari Athapaththu और man of the match Harshitha Samarawickrama रही। और ये नौवां संस्करण था, फाइनल में श्रीलंका ने भारत को हराया। ये women's T twenty Asia Cup था, ये भी आपको याद रखना है।
नेक्स्ट है who has been re-elected member of International Olympic Committee from India. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए नीता अंबानी। नीता अंबानी जो कि आईओसी की सदस्य हैं 2016 से, ये फिर से भारत की तरफ से सदस्य बनी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के लिए नीता अंबानी। और अभी ओलंपिक जो हो रहा है, और ये भी दावा किया जा रहा है कि 2036 में भारत में हो शायद ओलंपिक्स। इसके साथ साथ दूसरे ऑप्शन की बात करें तो अभिनव बिंद्रा, अभिनव बिंद्रा जिन्होंने भारत के लिए पहला इंडिविजुअल गोल्ड जीता था 2008 में, इन्हें भी आईओसी ने अवार्ड ऑनर किया है Olympic order honour. Olympic order से, ओलंपिक ऑर्डर से इनको ऑनर किया गया है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा अभिनव बिंद्रा को। पीटी उषा जो कि अभी वर्तमान में इंडियन ओलंपिक कमेटी के हेड है, प्रेसिडेंट है पीटी उषा। तो अभी ओलंपिक चल रहे हैं, ओलंपिक पे एक अलग से वीडियो आएगा। 2024 का पेरिस में हो रहा है, 2028 का लॉस एंजलिस में, 2032 का ब्रिस्बेन में होगा और 2036 का ऐसा दावा किया जा रहा है कि ये ओलंपिक इंडिया में हो शायद। नेक्स्ट है minister Bhupendra Yadav launched ideas for life at which IIT. तो इसका आंसर होगा option B IIT Delhi. IIT Delhi में for mission life for environment and other environment related activities. तो मिनिस्टर भूपेंद्र यादव जो कि हैं एनवायरनमेंट फॉरेस्ट क्लाइमेट चेंज के मंत्री हैं, उन्हें लॉन्च किया ideas for life at IIT Delhi. Next है international tiger day is observed every year. तो अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है हर साल? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी 29 July, 29 July को मनाया जाता है। बाकी ऑप्शन की बात करें तो 27 July को क्या होता है? CRPF day, CRPF raising day होता है। 28 July को क्या होता है? हेपाटाइटिस डे होता है, हेपाटाइटिस डे होता है। इसके साथ साथ नेचर कंजर्वेशन डे भी होता है। तो अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस इंटरनेशनल टाइगर डे होता है 29 July को। और अगर हम आईयूसीएन रेड लिस्ट की बात करें तो आईयूसीएन रेड लिस्ट ने जो टाइगर को घोषित किया है वो इंडेंजर्ड स्पीसीज में घोषित किया है, इंडेंजर्ड स्पीसीज में घोषित किया है टाइगर को। प्रोजेक्ट टाइगर कब लॉन्च हुआ था? 1973 में लॉन्च हुआ था प्रोजेक्ट टाइगर। और अभी वर्तमान में कितने टाइगर रिजर्व्स हैं? चौवन, फिफ्टी फोर टाइगर रिजर्व्स हैं इंडिया में। नेक्स्ट है which company launched Ecozen Asia's first low carbon green zinc. तो इसको लॉन्च किया हिंदुस्तान जिंक ने। Hindustan Zinc has launched Ecozen Asia's first low carbon green zinc. Next है how many Indian destination listed in Times world greatest place of 2024। तो टाइम मैगजीन एक लिस्ट जारी किया है, तो उसमें से भारत के कितने ऐसे डेस्टिनेशन है जिनको ग्रेटेस्ट प्लेस ऑफ 2024 घोषित किया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी तीन। तीन जो है वो अलग अलग जगह में है, एक मुंबई में है, एक हैदराबाद में है और एक है हिमाचल प्रदेश में। मुंबई में क्या है? म्यूज़ियम ऑफ सॉल्यूशन म्यूज़ियम एक है मुंबई में, उसको जारी किया है। एक मानम चॉकलेट है फैक्ट्री है हैदराबाद में, उसको लिस्ट किया है। और एक नार रेस्टोरेंट है हिमाचल प्रदेश में, उसको लिस्ट किया है टाइम मैगजीन ने। तो ये तीन जगहों को टाइम्स ने वर्ल्ड ग्रेटेस्ट प्लेस 2024 की लिस्ट में इंक्लूड किया है, जो कि भारत की तरफ से है। Which group launched rupees five thousand crore jewellery business brand Indriya? तो ज्वेलरी बिजनेस, एक नया ज्वेलरी बिजनेस जिसको नाम दिया गया इंद्रिया, 5000 करोड़ की लागत से किस कंपनी ग्रुप ने लॉन्च किया इसको? इसके आंसर होगा option B Aditya Birla group. Sorry, Aditya Birla group has launched 5000 crore jewellery business brand name Indriya. It will operate under under Novel Jewels. Novel Jewels के अंडर ऑपरेट होगा, जिसके डायरेक्टर हैं दिलीप गौर और संदीप कोहली इसके सीईओ होंगे। तो टाटा का ऑलरेडी है ज्वेलरी बिजनेस, तनिष्क आप जानते हैं टाटा प्रोडक्ट है। तो इस इंद्रिया जो कि है ज्वेलरी बिजनेस, इसको लॉन्च किया, मतलब शुरू किया गया है आदित्य बिरला ग्रुप के द्वारा। तो ये था जुलाई के आखिरी वीक का Current Affairs. July के मंथली Current Affairs का वीडियो जरूर जल्दी आएगा, आप कनेक्टेड रहें। So thank you very much for watching.